देखो बच्चो चेप्टर 3 के अंदर चेप्टर 3, 11 स्टांडर में चेप्टर 3 मोशन इन स्ट्रेट लाइन या तो मोशन इन वन डाइमेंशन यहाँ पे आपको यह नाम से चेप्टर 3 आपको दिखेगा यह फिजिक्स का जो पोर्षन है मोशन इन वन डाइमेंशन या तो मोशन इन स्ट्रेट लाइन यह जो फिजिक्स का पोर्षन है वो बहुती काम का पोर्षन मिकेनिक्स का पोर्षन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चेप्टर 3, चेप्टर 4 यह सभी चेप्टर्स 11 स्टांडर के जो चेप्टर्स है वो बहुती काम के chapters है अभी ये chapter 3 motion in one dimension या तो motion in straight line जो भी इसका नाम आप यहाँ पे देखोगे अलग-अलग books में लेकिन ये chapter से generally start जो हो रहा है वो हो रहा है mechanics physics की एक branch है mechanics mechanics क्या है physics की एक branch है और mechanics के अंदर motion का और ये वो सब कुछ study होता है motion का motion के बारे में जो motion के reason से उसका ये mechanics के अंदर study होता है तो chapter 3 से जो हम study करने वाले है वो motion कोई भी चीज़ की motion हो रही है तो उसकी velocity क्या होगी उसका acceleration क्या होगा उस पे कौन सी direction में क्या force लग रहे है उसके motion का reason क्या है वो सब कुछ generally हम यहाँ कुछ ना कुछ देखेंगे तो बच्चो यहाँ पे जो chapter 3 है यह chapter 3 में यह हम पढ़ने वाले mechanics portion ले और mechanics क्या है कोई आपको पूछे के भई यह mechanics क्या है तो mechanics के अंदर दो ब्रांच है यहाँ पे mechanics के अंदर first branch जो है वो है kinematics first branch kinematics first branch जो है वो है kinematics अब यह kinematics क्या है kinematics में आप motion का study करोगे कोई भी object कोई भी object के motion का study करोगे लेकिन वो motion के जो reasons होते है जो causes होते है उसका study नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ motion का study होगा अर्थ जो है sun के आजु बाजु गुम रही है तो अर्थ के motion का study होगा लेकिन वो क्यों इस तरह से ही घुम रही है उसके जो भी कोजिस है उसका study kinematics में नहीं होगा kinematics में क्या होता है बच्चो सिर्फ motion का study होता है फिर दूसरी ब्रैंच जो है वो है dynamics dynamics यह दूसरी ब्रैंच है अब यह जो dynamics क्या है जिसके अंदर motion का study होगा लेकिन उसके reason का भी study होगा कि अर्थ sun के आसपास घुम रही है तो कौन सा reason है जो इस तरह से motion हो रही है तो यहाँ पे motion प्लस यहाँ पे motion का तो होगा इस प्लस इसके जो causes होगे उसके जो reasons होगे motion plus its causes दोनों का study होगा यहाँ पे only यहाँ पे सिर्फ आप study करोगे motion के बारे में उसके causes उसके reason के बारे में study नहीं करोगे, तो mechanics क्या है, mechanics क्या है, kinematics and dynamics, दोनों की एक collective branch है, कोई आपको पूछे के भई, mechanics क्या है, what is mechanics, आपको mechanics के बारे में अगर कोई पूछे, तो वो kinematics and dynamics की एक collective branch है, और kinematics क्या है, हमारी second definition, what is kinematics, तो kinematics एक एक एसी branch है, जिसमें सिर्फ, जिसमें सिर्फ motion का study होगा, उसके causes का study नहीं होगा, फिर number three, dynamics क्या है, कोई आपको पूछे के dynamics क्या है, तो dynamics में बच्चों याद रखना, सिर्फ और सिर्फ, यहाँ पे motion plus, उसके reason का भी study होगा, लेकिन इसके अंदर kinematics में सिर्फ और सिर्फ motion, इसके अंदर motion plus, उसके जो भी reason है, वो दोनों का study होगा, तो यह mechanics जो है, वो kinematics and dynamics, दोनों से बनने वाली एक branch है, तो आपको मैंने, जो Google Classroom में material बेजा है, उसमें सभी की definitions आपको मिल जाएगी, के भाई, what is mechanics, what is kinematics, dynamics, क्या है, यह सभी की definition आपको उसके अंदर मिल जाएगी, फिर यहाँ पे, अगर आपको लिखना है, तो मैं आपको साथ में अभी लिखा भी दू, के mechanics क्या है, kinematics क्या है, dynamics क्या है, यह आपको लिखना है, तो लिखो, यहाँ पे लिखो, सबसे पहले mechanics की definition लिख लो बच्चो, जो आपको help करेगी, एक्जाम के अंदर, अगर पूछ लिया, what is mechanics, तो आपको वो एक्जाम के अंदर help करेगी, आपको फिर ढूणना नहीं पड़ेगा, तो लिख लो बच्चो, mechanics के बारे में, जल्दी से start करो, mechanics के बारे में, मैं आपको यहाँ पे लिखा रहा हूँ, चलो, नोटबुक लेके start करो, लिखो, mechanics को मैं define करने जा रहा हूँ, mechanics में लिखो, kinematics and dynamics are collectively known as mechanics, mechanics की definition, kinematics and dynamics are, kinematics and dynamics are collectively known as mechanics, definition लिखो, mechanics की definition, kinematics and dynamics are, collectively known as mechanics, चलो, यह हो गई, mechanics की definition, इसके बाद, kinematics की definition में आपको बताने जा रहा हूँ, kinematics, चलो, उसमें लिखो, kinematics की definition, a branch of physics dealing with motion, a branch of physics dealing with motion, a branch of physics dealing with motion without considering its causes, a branch of physics dealing with motion without considering its causes is known as kinematics, a branch of physics dealing with motion, a branch of physics dealing with motion without considering its causes is known as kinematics, फिर dynamics में लिखो, dynamics क्या है उसमें लिखो, dynamics में लिखो, dynamics में लिखो, a branch of physics describing motion, a branch of physics describing motion along with its causes, a branch of physics describing motion along with its causes, along with its causes and properties, its causes and properties of a moving body, of a moving body is called dynamics, of a moving body is called dynamics, चलो इसके बाद यह mechanics हो गया, kinematics हो गया, dynamics हो गया, के भई यह mechanics क्या है, kinematics क्या है, dynamics क्या है, यह यहाँ पे हो गया, चलो इसके बाद अब, यहाँ पे मैं आपको बढ़ाऊंगा, दूसरी definition, यह 1, 2, 3 हो गया, यहाँ पे अब 4, number 4, number 4 मैं आपको बताऊंगा, position, position क्या होती है, तो बच्चों, position के बारे में, मैं आपको एक simple सा explain करूं, position में क्या होगा, बच्चों मान लो यहाँ पे मैंने, यह x और y axis, x axis and y axis draw किये, यह origin होता है 00, यह है main reference point 00, फिर यहाँ पे है p point, यहाँ पे है p point, जिसके coordinate है x1, y1, तो बच्चों यह x1, y1, बच्चों यह x1, y1, आपने जो लिखे, वो with respect to 00 लिखे है, with respect to 00, तो यहाँ पे जो p point है, p point, उसकी position आप बता रहे हो, with respect to 00, तो किसी की भी position बतानी हो, तो पहले एक reference point decide करो, सबसे पहले क्या decide करो, एक reference point, सबसे पहले आप decide करो, कोई एक reference point, तो position अगर आपको दिखानी हो, किसी भी point की position दिखानी हो, देखो, यह position के बारे में बता रहा हूँ, यह x-axis, यह है y-axis, यह origin 00, origin 00, 00 के respect में p point की position मुझे बतानी है, तो 00 के respect में p point का coordinate 6 और 8 यह आपको मिला, p का coordinate, तो यहाँ पे यह 6 और 8 with respect to 00 है, तो बच्चों, कोई भी एक reference point fix हो जाने के बाद, जो आप कोई भी point की position decide कर सकते हो, मानलो यहाँ पे q point, यह q point, तो q point की position क्या होगी, कुछ अलग होगी, x2, y2, यह position कुछ अलग होगी, लेकिन सभी की position, सभी की position आप with respect to reference point ही decide कर पाओगे, किसी की भी position आपको चाहिए, तो with respect to reference point, तो बच्चों, यहाँ पे मैंने आपको बताया, के भई position जो होती है, मानलो आपका घर है, आपका घर, उसका address, with respect to railway station ही मुझे लेना है, के railway station से कौन सी direction में कितने किलोमेटर पे आपका घर है, तो railway station क्या हुआ बच्चों, railway station एक reference point हुआ, तो कोई भी चीज की position दिखानी है, तो कोई एक reference point पेले लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे बच्चों मैं position की definition लिखाने जा रहा हूँ, लिखो आप position की definition लिखाने जा रहा हूँ, लिखो, position is a place, position is a place, where someone or something is located, position is a place where someone or something is located, with respect to any reference point with respect to any reference point फिर से में बोल रहा हूं position की definition position is a place where someone or something is located where someone or something is located with respect to with respect to any reference point तो यहां पर बच्चों मैंने position की definition आपको बता दी position की definition यहां पर आप देख सकते हो position क्या है तो fourth definition हमारी हो गई position के बारे में अब इसके बाद next definition जो में पढ़नी है वो है path length path length and displacement number five number five जो हमें पढ़ना है वो है path length और उसके बाद हमें पढ़ना है displacement के बारे में चलो यह मैं पढ़ाने जा रहा हूँ path length सबसे पहले number five path length number five अब path length क्या है बच्चो path length का meaning मानलो कोई एक पॉइंट से आप कार लेके निकले बी पॉइंट तक जाना है तो जो रास्ता है वो रास्ता इस तरह से है मानलो यह रास्ता है कार लेके आप यह रास्ते पे गए यह रास्ते पे कार लेके गए तो यह जो cover distance है जो पाटिकल ने या तो कोई भी object में यह distance cover किया इसको बोलेंगे path length तो path length means जो भी path आपने cover किया जो भी path आपने cover किया उसकी length बहुत ही simple है बच्चो path length means cover distance तो path length की definition लिखो बच्चो path length इसकी definition लिखो path length इसकी definition लिखो the total distance traveled by a particle the total distance traveled by a particle in some time interval the total distance traveled by a particle the total distance traveled by a particle in some time interval in some time interval is known as path length the total distance traveled by a particle in some time interval is known as path length तो बच्चो path length क्या है simple सी बात है path length क्या है जितना distance कोई particle या तो कोई object ने cover किया है जितना distance कोई particle या तो कोई object ने cover किया उसको हम path length बोलेंगे तो ये है आपकी path length फिर नमबर शीक्स चिसकों बोलेंगे displacement नमबर शीक्स हम डिफाइन करने वाले है displacement को नमबर शीक्स displacement अब ये displacement क्या है बच्चों देखो displacement का मिनिंग displacement का मिनिंग A से B तक आपकी position चेंज हुई तो A से B तक जो position चेंज हुई तो कितनी position चेंज हुई इतनी तो position में चेंज हुआ इतना इतना चेंज हुआ यहाँ पे थे और यहाँ पे पहुँच गए तो ये क्या है the shortest distance between A and B A and B के बीच का shortest distance है यह तो आपने displacement कितना किया A से B तक गए आपने displacement किया है यह तो कोई पूछे के पे displacement क्या है तो the shortest distance between A and B यह भी बोल सकते हो यह तो आप displacement की definition लिखो भच्चो displacement की definition लिखो displacement की definition लिखो the change in position the change in position of a particle the change in position of a particle in some time interval in some time interval the change in position of a particle in some time interval is known as displacement तो यह होगे displacement की definition बच्चो displacement जो है उसकी definition के उसकी position में जो change हुआ उसको आप बोलोगे displacement अब नंबर सेवन नंबर सेवन नंबर सेवन जो है वो है फ्रेम ओफ रेफ्रेंस अब बच्चो फ्रेम ओफ रेफ्रेंस यह नंबर सेवन अब बच्चो फ्रेम ओफ रेफ्रेंस क्या है फ्रेम ओफ रेफ्रेंस तो बच्चो मान लो आप जहां से कोई भी observation कर रहे हो। आप जहां से कोई भी observation कर रहे हो। मान लो आप कोई बस में बेटे हो और बस में बेटे बेटे बस की विंडो में से आप बाहर देख रहे हो। तो बस की विंडो जो है मिंस वो आपकी हो जाएगी फ्रेम ओफ रेफ्रेंस। तो बस अगर stationary है तो आप बस के बाहर वाली पूरी दुनिया आपको stationary लगेगी। लेकिन बस अगर motion में है तो बस के बाहर वाली पूरी दुनिया आपको motion में लगेगी। तो एक simple सी बात है frame of preference means आप कौन सी frame में से observation कर रहे हो। मानलो आप कोई रास्ते पे बाहर खड़े हो, कोई पेड़ के पास या तो bus stand में आप खड़े हो और आप bus की और देख रहे हो, बस दूर से आई, आपके पास कड़ी रही और फिर वापिस चली गई। तो आपने क्या observe किया, कि bus पेले motion में थी, फिर आपके पास आके stationary होगी और फिर से वो motion में आ गई। तो reference frame जो होती है, वो कौन सी place पे, कौन सी position में आप observation करते हो, वो frame को reference frame बोला जाता है, या तो frame of reference बोला जाता है। तो आप ये frame of reference जो है, वो बहुती एक काम का, यहाँ पे एक medium है। मान लो, आप दो bus, एक bus 40 की speed से जा रही है, एक bus 40 की speed से जा रही है, बाजू में दूसरी bus है, वो भी 40 की speed से जा रही है। तो आप window में से देखोगे, तो आपको बाजू वाली bus stationary feel होगी, क्यूंकि दोनो bus सेम speed से जा रही है, तो आपको क्या feel होगा? ये bus number 1, ये bus number 2, आप इसकी window में से, ये दूसरी bus को देख रहे हो, दोनों bus same speed से जा रही है, तो आपको ये window में से क्या feel होगा, कि मेरे बाजू में जो bus चल रही है, वो stationary है, लेकिन मान लो बाजू वाली bus की speed ज्यादा है, तो क्या होगा, वो और take कर लेगी, समझ भी आ रहा है, तो आपकी reference frame कैसी है, उसके हिसाब से पूरा observation होगा, और पूरे question का solution होगा, तो reference frame, इसकी definition लिख लो बच्चो, reference frame या तो frame of reference, इसकी definition लिख लो आप, a place and a situation, a place and a situation from where an observer a place and a situation from where an observer from where an observer takes his observation takes his observation is called frame of reference is called frame of reference